क्या आपको educationloan लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? loan loan जो है हम आ, नाम सुन के ही डर जाते हैं कि अगर हमने कोई loan लिया है तो उसका हमें इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, और अगर हम loan ले रहे हैं तो क्या हम उस loan को चुका पाएंगे। Hello, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का video जो है आप टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि क्या आपको educationloan लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो इसी से रिलेटेड जो video है, अगर आप अब्रॉड आकर स्टडी करना चाहते हैं और जब यहाँ पर आप स्टडी करने आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है। यहाँ पर स्टडी जो है हायर एजुकेशन बिल्कुल भी सस्ता नहीं होता है, तो फिर हमें educationloan लेना पड़ता है। और क्या आपके मन में भी सवाल है कि हमको educationloan लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? तो बस इसी से रिलेटेड जो है मेरा आज का व्लॉग। मेरी video जो है इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ होती है। अगर आपको मेरी video थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब करें और बेल के नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए। इंस्टाग्राम आईडी जो है स्क्रीन पर शो हो रही है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन रहता है आप मुझे इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं या फिर video के नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप मुझसे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। देखिए, जब आप educationloan लेंगे, loan तो आपको मिल जाएगा। loan आजकल बैंक वगैरह इजीली loan जो है हमको दे देती हैं, लेकिन आपको ये देखना है कि आप जब loan लेंगे तो आप कहाँ स्टडी करने जा रहे हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात, सिर्फ आप ये देख ये मत देखिए कि सिर्फ आपने डिग्री कंप्लीट कर लिया आपने loan लेके, क्योंकि अगर आपने loan लिया है तो वो आपकी लायबिलिटी हो जाती है कि आपको वो loan चुकाना है। और जब तक आप डिग्री कंप्लीट करेंगे, अपना बैचलर्स कंप्लीट करेंगे, तीन साल, अगर आपने तीन साल में बैचलर डिग्री कंप्लीट किया है, फोर ईयर में कंप्लीट किया है, उसके बाद आपको loan चुकाना पड़ेगा। तब तक आपको loan नहीं चुकाना है। लेकिन आपने जो अमाउंट लिया है loan का, उस पर इंटरेस्ट लग के वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट हो जाता है, और जब वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट हो जाता है तो फिर वो चुकाने में भी प्रॉब्लम होती है। तो आप पहले ये देख लिए, सोचिए कि हाँ, अगर आप मैं ये loan ले रहा हूँ, इस loan ये loan अगर मेरे, मेरी लाइफ बदल सकता है और इस loan से मैं अपने सपने पूरे कर सकता हूँ, अच्छे कॉलेज में जाके एडमिशन लेके अच्छी जॉब मैं कर सकता हूँ, तो ही आप ये loan लीजिए, अदरवाइज़ आप ये loan नहीं लीजिए। तो ये loan लेने के लिए भी मैं आपको थ्री कंडीशंस बताती हूँ कि अगर आप ये जो थ्री कंडीशंस हैं और ये थ्री कंडीशंस आप फुलफिल कर सकते हैं तो ही आप loan लीजिए। तो फर्स्ट तो आप ये देखिए कि अगर आप loan ले रहे हैं तो वो loan चुकाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए वो सिर्फ आपकी होनी चाहिए, आपके पेरेंट्स की नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं आपने loan लिया और लाइबिलिटीज़ जो है वो आपके पेरेंट्स निभा रहे हैं। नहीं, ये अगर loan आप ले रहे हैं तो ये loan जो है, जो ये loan आपने लिया है, ये loan आपको ही चुकाना है। कोई और पर्सन जो है, आपका फैमिली मेम्बर हो गया, आपके पेरेंट्स हो गए, आपके सिबलिंग्स हो गए, उनके ऊपर ये भार नहीं आना चाहिए। तो फर्स्ट तो ये चीज़ आप क्लियर करके ही loan लें कि ये loan जो है आपको ही चुकाना है। कंडीशन नंबर वन, इसमें आपके पेरेंट्स या आपके सिबलिंग्स, आपके फैमिली मेम्बर जो है उनका इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। ये loan आपने लिया है तो आपको ही ये loan चुकाना है। Condition number second, condition number second कि आप जब ये loan ले रहे हैं तो आप ये देखिए कि वो कॉलेजेस अच्छे हैं नहीं हैं। मैं कहूँगी, आपको रिकमेंड करूँगी टॉप कॉलेजेस में जाने के लिए ही आप ये loan लें। ऐसा नहीं है आप किसी भी कॉलेज के लिए, किसी भी छोटे कॉलेज के लिए आप ये loan लें और क्योंकि डिग्री तो आपको इजीली मिल जाएगी, आप ओपन यूनिवर्सिटी से भी अगर आप डिग्री करना चाहेंगे तो वहाँ से भी डिग्री आ जाएगी। इससे अच्छा आप किसी टॉप कॉलेजेस में जाकर वहाँ पढ़ें और वहाँ के लिए आप loan लें, क्योंकि अगर जब आप टॉप कॉलेजेस के लिए loan लेंगे तो वो आपकी लाइफ जो है वो बदल देगा। टॉप कॉलेजेस आपको कॉलेज जो है वो जॉब नहीं देता, लेकिन आपने जहाँ से डिग्री ली है, जहाँ आपका, जहाँ आपने अपनी शिक्षा ली है, वो चीज़ें बहुत मैटर करती है। और इंटरनेशनल कॉलेजेस जो हैं उनकी डिमांड ज़्यादा होती है और वहाँ से आपको जब आप वहाँ से कॉलेज पास आउट करते हैं और तो आपको जॉब भी काफ़ी अच्छी मिलती है। और
तो जब आप बाहर स्टडी के लिए जाते हैं यूएस, यूके, कनाडा, तो वहाँ पर जो स्टडी का तरीका होता है वो बिल्कुल अलग होता है। इंडिया का स्टडी कराने का तरीका जो होता है वो बिल्कुल अलग होता है। यहाँ पर स्टडी के साथ साथ आपको बहुत सारी चीज़ें में भी इन्वॉल्व होना पड़ता है और यहाँ का जो स्टडी का तरीका है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो जब आपने एक बार यहाँ से डिग्री ले ली, यहाँ से स्टडी कर ली, तो आगे आपको बहुत अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ जो है यहाँ पर मिलते हैं। अगर आपको भी ऐसा किसी कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है और उस टाइम में आप सोच रहे हैं कि आपको educationloan लेना चाहिए, तो हाँ बिल्कुल आपको ये टाइम पे educationloan लेना चाहिए।
तो इस बात का ध्यान रखें कि आप जिस भी कॉलेज में जा रहे हैं, अगर वो टॉप कॉलेजेस में आता है, चाहे फिर आप अब्रोड जा रहे हैं, यूएसए आ रहे हैं, यूके आ रहे हैं, कनाडा आ रहे हैं, या फिर इंडिया में भी आप जो टॉप कॉलेजेस में जा रहे हैं, तो उस कंडीशन में ही आप educationloan लें। ऐसा नहीं है आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज के लिए आप loan ले लें और फिर आप जो है आपको जॉब भी ना मिले, आपके ऊपर कर्जा आ जाए, और जब हमारे ऊपर अगर हमने loan लिया है और अगर हम उसको नहीं चुका पाएंगे तो वो कर्जा जो है वो बहुत स्ट्रेसफुल होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप किसी अच्छे कॉलेजेस में जा रहे हैं, सिर्फ डिग्री करने के लिए नहीं जा रहे हैं, क्योंकि आप ये चीज़ भी ध्यान रखिए कि आपने ये educationloan लिया है और इस loan को मुझे जैसे ही यहाँ से मेरी डिग्री कंप्लीट होगी मुझे जॉब में जाना है और मुझे ये आ, loan जो है मेरा उतारना है। तो ये थी हमारी कंडीशन नंबर सेकंड कि आप टॉप कॉलेजेस में ही टॉप कॉलेजेस के लिए ही आप जो है educationloan लें, अदरवाइज़ हर किसी कॉलेज के लिए नहीं लें, क्योंकि अगर आपको सिर्फ डिग्री ही करनी है तो फिर आप वो ओपन यूनिवर्सिटी से भी कर सकते हैं। Condition number third, condition number third में आती है सैलरी। जब आपकी डिग्री मास्टर्स कंप्लीट हो जाती है फिर आप जॉब देखते हैं। तो जब आप अब्रोड वगैरह में जॉब करते हैं, यूएसए आ गए, यूके आ गए, कनाडा आ गए, तो यहाँ जब आपका कंप्लीट होता है, आपकी डिग्री कंप्लीट होती है, तो जॉब आपको खुद को फाइंड करनी होती है। कंपनीज आपको ढूंढनी पड़ती है आपको कहाँ जॉब करना है, आप किस में स्पेशलिस्ट हैं, आपने इंजीनियरिंग किया है, डॉक्टर किया है, म्यूजिशियन है, जो भी है, आपने जो भी किया है, तो आपको उस फील्ड में जॉब देखना पड़ता है। और इंडिया में जब हम, जब हमारा फाइनल ईयर होता है तो कॉलेज वाले ही कंपनीज को बुलाते हैं और वहाँ से हमारा प्लेसमेंट होता है। लेकिन यहाँ पर जो है आपको खुद से जॉब देखना पड़ता है। और या जब आप इंटरनेशनल कॉलेज से डिग्रीज, यूनिवर्सिटी डिग्रीज, मास्टर्स वगैरह करते हैं तो यहाँ पे आपको जॉब के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। ये अमाउंट आपको ध्यान में रखकर ही आपको जॉब जो है सेलेक्ट करना है, सैलरी सेलेक्ट करनी कि हाँ मुझे इतने सैलरी चाहिए, मुझे साल का इतना पैकेज चाहिए, तो आपको ये नंबर जो है ध्यान रखना है जो आपने loan लिया है। क्योंकि जो आपने loan लिया था तीन साल पहले, पाँच साल पहले डिग्रीज करने के लिए, मास्टर करने के लिए, तब वो बहुत कम था, लेकिन पाँच साल तक आपने कोई loan नहीं चुकाया है, क्योंकि हर मंथ जो है इंटरेस्ट तो लगता ही जाता है। तो जब आपको जॉब में आके वो loan चुकाना है तो आप जब जॉब में जा रहे हैं तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि नहीं मुझे इतना आपको loan जो है चुकाना है। और एक बार जब आप ये रिस्क ले लेते हैं और आप loan ले लेते हैं और आप इंटरनेशनल कॉलेज से मास्टर्स ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो वो आपकी लाइफ भी बदल जाती है। और कहते हैं ना, हम गरीब पैदा होते हैं लेकिन गरीब हम हमेशा नहीं रहते, कोशिश करते हैं तो हमारी लाइफ भी बदलती है। तो आप भी बस कोशिश कीजिए। और क्योंकि जब हम इतना हायर एजुकेशन के लिए जाते हैं तो हर किसी के पास इतना अमाउंट नहीं होता और अब्रोड जाने के लिए बहुत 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 खर्चा लगता है। तो बस अगर आप educationloan लेने के लिए सोच रहे हैं तो बस ये तीन कंडीशंस का ध्यान रखें। फर्स्ट है ये loan, अगर आप कोई भी educationloan ले रहे हैं तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होनी चाहिए, आपके पेरेंट्स की नहीं या फिर किसी भी किसी भी फैमिली मेम्बर की नहीं। अगर कोई loan, educationloan ले रहे हैं तो वो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे ले रहे हैं। सेकंड कंडीशन है कि टॉप कॉलेजेस हों तो ही आप ये loan लें, अदरवाइज ये loan ना लें। और थर्ड, आप जब थर्ड कंडीशन ये है कि जब आप जॉब सेलेक्ट करते हैं तो अपने loanamount को ध्यान रख के, आपके जो भी खर्चे हों उसको ध्यान में रख करके आप अपना जॉब सेलेक्ट करें, अपनी सैलरी डिसाइड करें। तो यही थर्ड कंडीशन है। और अगर आपको ये video थोड़ा भी पसंद आता है तो इस video को LIKE करें, share करें और subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.